वेल, तो गाइस बहुत ही ज्यादा देर के बाद भाई घर में वापस आ रहा हूँ। भाई सुबह का गाइस यहाँ पर मॉर्निंग वॉक में निकला हुआ था। भाई मजाक नहीं कर रहा, सच में मॉर्निंग वॉक पे गया था। तो गाइस देखो मैं क्यों गया था, क्योंकि भाई मेरा वजन थोड़ा सा बढ़ चुका है भाई। मतलब यार ये कपड़े टाइट हो गए, ये पैंट भी पहले इतनी ढीली थी भाई साहब, और अब भाई साहब यहाँ पर पैंट भी टाइट हो चुकी है। तो गाइस तो भाई साहब मैं अपना वजन गाइस कम करने के लिए गया था भाई साहब यहाँ पर थोड़ी मॉर्निंग वॉक में। एंड अब गाइस मैं घर आ चुका हूँ। बट भाई चलो गाइस आज मैं ऐसा करता हूँ भाई यहाँ, अबे मैं ये कहाँ पर चढ़ गया, वो तेरी ऐसी तैसी भाई। तो गाइस अब मैं ऐसा करता हूँ सीधे जाने के अलावा ना भाई मैं ऊपर से जाता हूँ। ये देखते हैं गाइस ये Shinchan चॉप मेरी गैर हाजिरी में करते क्या है घर पे। रुको रुको भाई साहब, अबे तेरी की ये चॉप कहाँ चढ़ा हुआ है। रुको गाइस यहाँ पर देखा जाए भाई, मैं जब भी गाइस यहाँ पर घर से बाहर जाता हूँ ये दोनों क्या करते हैं। ओ भाई साहब ये क्या कर रहे हैं।
अरे चौप मान या मत मान यार, मुर्गी पहले आई थी।
भाई साहब देख Shinchan, तेरे को आधा घंटा हो चुका है मेरे साथ ये बकवास करते हुए। मैं ये क्वेश्चन तेरे से नहीं पूछूंगा क्योंकि भाई साहब मेरे को जानने नहीं है मुर्गी पहले आई थी या फिर अंडा। अबे मेरे को क्या लेना भाई साहब, मुर्गी आई थी या अंडा, मुझे क्या भाई साहब, मैं तो डॉग हूँ।
अरे देख चौप, तू इतना गुस्सा कर रहा है, इसका मतलब तेरे मन में गुस्सा है, इसका मतलब तेरे को आंसर नहीं पता।
मैं भाई साहब जब कलू आएगा उससे पूछेंगे भाई, अगर उसको पता हुआ ना तो भाई साहब मैं तेरे को एक करोड़ दे दूंगा। अबे वो तो मेरे से भी ज्यादा बेरोजगार है भाई साहब, उसको कुछ नहीं पता होगा। मैंने तो फिर भी बोल दिया कि क्या पता अंडा आया हो। भाई ये क्या बकवास बातें चल रही है इनकी। चलो भाई साहब गाइस यहाँ पर जल्दी से चलते हैं। ओ भाई साहब मेरी गैर हाजिरी में क्या बातें चल रही हैं। भाई साहब सब कुछ तो सुन लिया तूने, अब पूछ रहा है क्या बातें चल रही हैं। अबे तेरे को कैसे पता लगा? भाई साहब अंधा हूँ, बहरा नहीं। एक सेकंड, इसने कुछ गल, गलत बोला है ना भाई।
अरे हाँ चौप यार, तेरा डायलॉग गलत है। <laughs>
ओ भाई साहब मैं मतलब कहना चाहता था बहरा हूँ अंधा नहीं। अरे पता नहीं भाई साहब क्या बोलने वाला था। गाइस यार समझाओ यार कलुए को मैं क्या कहना चाहता था बे। हाँ चल ठीक है। और भाई साहब अगर तुम लोग मेरे से क्वेश्चन पूछोगे ना भाई कि अंडा पहले आया था या मुर्गी, तो भाई साहब मैं आपको बताता हूँ क्या सीन है। भाई साहब तुझे पता है आंसर?
अरे चल चौप, करोड़ों रुपए लेकर आ जा यार, फ्रैंकलिन भी आंसर देने वाले हैं।
जी हाँ बिल्कुल। तो गाइज यहाँ पर मेरे हिसाब से पहले ना जो मुर्गी होती थी ना भाई, मुर्गी पहले भाई मुर्गी नहीं होती थी, कोई और भाई साहब यहाँ पर स्पीशीज होती होगी। एंड उसने भाई अंडा दिया एंड उस अंडे से मुर्गी बनी। मैं भाई साहब क्या बोले जा रहे हैं बे? ओ भाई साहब देखो गाइस मुझे नहीं पता, मैं सच में भाई अपनी तरफ से मार रहा हूँ, बट क्या आप, आपको पता है गाइस क्या हुआ होगा भाई साहब, मुर्गी पहले आई या फिर अंडा? गाइस आज comment सेक्शन में बता दो भाई जी जिसको पता है, जिसका आंसर सही होगा मैं comment लाइक करूंगा, बट मेरे को कैसे पता होगा आंसर सही है। तो चलो जिसका भी आंसर मुझे सही लगा मैं उसका लाइक कर दूंगा मेरी तरफ से।
अरे ये फ्रैंकलिन भैया, मुझे लगता है कोई ना कोई तो सही आंसर दे ही देगा।
बिल्कुल यार गाइस ये आंसर भाई साहब जानना भाई जरूरी है भाई मुर्गी अंडे के बारे में। भाई पता नहीं गाइस ये क्वेश्चन कितने सालों का भाई साहब चलता आ रहा है और किसी ने आज तक मुझे इसका आंसर तो दिया नहीं भाई। अब गाइस यहाँ पर देखते हैं आपको पता है या फिर नहीं। बाकी गाइस आप सभी लोग बता दो। और ये भाई साहब यहाँ पर पुलिस की यहाँ पर सायरन की आवाजें क्यों आ रही हैं? मैं भाई साहब कल तूने फिर से कोई चोरी वोरी की होगी। अबे मैंने चोरी वोरी करनी छोड़ दी भाई साहब, अब तो मैं सीधा मॉर्निंग वॉक में जाता हूँ और भाई पनीर खाकर आता हूँ सुबह सुबह पनीर। भाई
अरे फ्रैंकलिन भैया, सुबह सुबह पनीर खा लोगे तो आपको यार कब्ज हो जाएगी।
क्या बकवास कर रहा है बे?
अरे हाँ कब्ज हो जाती है।
अबे क्या फालतू भाई, तू डॉक्टर है क्या? पनीर से कब्ज हो जाती है भाई, बातें सुन लो गाइस इसकी। मैं हाँ बे कलुए।
मैंने सुना जो पनीर खाते हैं उसको पोटी नहीं आती। ओए यार <laughs> भाई गाइस यार छोड़ो भाई, इनकी बात पे भरोसा मत करो, सब कुछ झूठ बोल रहे हैं भाई, इनकी ऐसी तैसी। रुको भाई रुको भाई, ये पत्थर कहाँ है भाई, पत्थर मारूंगा इनके मुंह पे। अरे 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 लोकेशन पे पहुंच चुका हूं मैं, कहाँ खड़े हैं ये? अच्छा वो रहे। अब तो इनको माननी पड़ेगी मेरी बात, ये लॉस सैंटोस में बहुत ही बड़ा विकास अगर लेकर आना है ना तो वो मैं ही लेकर आ सकता हूँ। हाँ क्या सोचा तुम सबने? अरे तूने हमको फिर से क्यों बुलाया इस मीटिंग में? अबे मैंने तुम्हें बोला था ना कि लॉस सैंटोस को जरूरत है थप्पड़ों की। अरे मैं तेरी बात समझ गया, तुझे लॉस सैंटोस को डरा कर रखना है, तू लॉस सैंटोस में कब्जा करना चाहता है, तू दो लॉस सैंटोस में दहशत मचाना चाहता है। अगर तुझे पता हो तो ये बात हमारी पिछले साल भी हुई थी जब तू मेरे पास आया था, और तुझे पता है मेरा जवाब क्या था? हाँ मुझे अच्छे से पता है तुम्हारा जवाब क्या था। तुम्हारा जवाब था वो फ्रैंकलिन। हाँ बिल्कुल, और अभी भी वही मेरा जवाब होगा, ठीक है? तो ये अच्छा होगा तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि उसके होते हुए ना लॉस सैंटोस में तुम अपनी गैंग तो बसा नहीं सकते। मैंने तुझे बोला था ना कि मेरे साथ हाथ मिला ले, फिर हम ये फ्रैंकलिन का खात्मा कर कर लॉस सैंटोस में कब्जा कर लेंगे, सब हमसे डरेंगे, हमारी दहशत होगी। इतने बंदे हैं तेरे पास, इतनी बड़ी गैंग है, और तू ऐसे बच्चों के जैसे डरता है, वो भी किससे? एक ऐसे आदमी से जिसके पास मतलब कुछ है भी नहीं, जो खुला घूमता है लॉस सैंटोस में, उससे डरता है तू। अरे तो जिसकी बात कर रहे हैं ना वो फ्रैंकलिन है, फ्रैंकलिन। और मैं तुम्हें बता दूं 200 से ज्यादा, 200 से ज्यादा बंदे मार देता है वो महीने में, वो भी अकेला, उसके पास कोई टीम नहीं है, फिर भी दो दो सौ गुंडे एक सेकंड में मारना बहुत मुश्किल वाली बात होती है। अब एक घंटा एक सेकंड में मारता होगा वो, किस्मत अच्छी रह जाती होगी उसकी। अरे उसकी जो एमिंग कैपेबिलिटी है ना वो बहुत अच्छी है, और मेरे साथ जितने भी मेरे साथी खड़े हैं ना, तुम इनसे पूछ लो, उससे सभी डरते हैं। अबे वो पता भी है, एक आरपीजी से 50 बंदों का खात्मा ऐसी कर देता है। हाँ ब्ला ब्ला ब्ला, तूने तो सुना दिया, पर मेरा प्लान सुनेगा क्या अभी? अरे देख, बेहतर होगा तेरे पास कोई बढ़िया प्लान हो, नहीं तो मैं तेरे साथ हाथ नहीं मिला रहा। हम लोग छोटी गैंग पे ही काम करेंगे, हम बिल्कुल भी लॉस सैंटोस में कब्जा करने की कोशिश नहीं करने वाले। अबे अगर तेरा ऐसा दिमाग रहा ना तो तू कर भी नहीं पाएगा। मेरा प्लान सुन, फिर पक्का कर लेगा। क्या प्लान है तेरा बता। देख मेरा प्लान है इस फ्रैंकलिन का खात्मा करना, पर मुझे ये बता अगर ये लॉस सैंटोस से फ्रैंकलिन खत्म हो गया फिर तेरे को कोई दिक्कत? अरे फिर बिल्कुल दिक्कत नहीं है, क्योंकि उस आदमी के बाद ना मेरे लिए कोई भी लॉस सैंटोस में टक्कर का नहीं रहेगा। और उसके दोस्त वोस्त, अरे वो ट्रेवर, माइकल, मुझे पता है उनके दोस्तों के बारे में, सारा का सारा इन्फॉर्मेशन रखता हूं मैं उसके बारे में। अरे वो दोनों नहीं कर पाएंगे कुछ भी। ट्रेवर तो वैसे भी नशे वशे करता है, और जो माइकल है वो अपने बीवी बच्चों के साथ होता है, तो मेन तो ये फ्रैंकलिन है। बस ठीक है, तो देख मेरा प्लान ना तू मेरे पीछे देख सकता है, ये है मेरा प्लान। ये तेरा प्लान है हाइड्रा? बिल्कुल। तो जैसे तूने मुझे बताया कि उस फ्रैंकलिन को ऐसे खत्म करना तो बहुत मुश्किल है, तो मैं तुझे कहता हूँ कि हमें कोई बंदा लेके जाने की भी जरूरत नहीं है, हम फ्रैंकलिन का खात्मा करेंगे इससे। अरे इससे कैसे? अरे सिंपल है, ऐसे तो वो बॉडीगार्ड लेकर तो घूमता नहीं अपने साथ। अरे हाँ बिल्कुल, तो बस हमने क्या करना है, हम ये हाइड्रा लेकर जाएंगे आज दोपहर को फ्रैंकलिन के घर के ऊपर और उसके घर के ऊपर मिसाइल्स पे मिसाइल्स मारेंगे जब तक ये फ्रैंकलिन अपनी आखिरी सांस नहीं ले लेता। अरे इसमें तो खतरा है, इसमें पुलिस आ सकती है। अबे वही तो काम तेरा है, पुलिस को संभालेगा तू, फ्रैंकलिन का खात्मा करूंगा मैं, और एक बार ये दो काम हो गए उसके बाद हमें लॉस सैंटोस पे कब्जा करने से कोई नहीं रोक सकता। अरे चल, तेरा प्लान मुझे अच्छा लगा, पहली बार कुछ ढंग का लेकर आया, पर तुझे बात बता दूं, फ्रैंकलिन को कमजोर मत समझ लेना। अरे क्या ही होगा उसके पास इस मिसाइल से टक्कर लेने के लिए। हा हा, क्या ही कर लेगा वो, बंदों को तो वो गोलियों से मार देता है, इतने तगड़े हाइड्रा को मारना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। और वैसे भी चार पांच मिसाइल उसके ऊपर लगी नहीं और फ्रैंकलिन हमेशा हमेशा के लिए हमारे रास्ते से गायब। अरे चल ठीक है, दोपहर को? हाँ दोपहर को। अबे देख यार चौप, मेरी बात सुन, अगर तू भाई साहब यहाँ पर इस गोली से स्ट्रीट लाइट्स फोड़ देगा ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो रिपेयर करने आ जाएंगे। मैं भाई साहब रात को लाइट नहीं चलती, मैं मेरे को सुसु करने में प्रॉब्लम होती है। अबे यार स्ट्रीट लाइट नहीं चलती तो भाई तू स्ट्रीट पे क्यों करता है भाई, अंदर टॉयलेट तो है। मैं भाई साहब पुरानी आदतें नहीं जाती ना, कल वो एक खंबे के ऊपर सुसु करने में जो मजा है, गाड़ी के टायर के पास जो सुसु करने का मजा है ना, ओहो हो, अंदर से मजा आता है। अबे यार अब इसका क्या करूं मैं?
अरे फ्रैंकलिन भैया यार अब चॉप को करना है, सुसु तो करने दो ना, तो हमारा क्या है।
अबे यार गाइस भाई साहब मैं आपको बताता हूँ लड़ाई किस बात पे हो रही है। लड़ाई गाइस इस बात पे हो रही है कि सुसु ना, मैं भाई साहब चौप, हाँ मतलब बात तो सुन ले कि गाइस यहाँ पर ये चौप है ना जो भाई ये गाइस चाहता है कि भाई यहाँ पर खंबे जो है लगे हुए हैं ना भाई, ये इनकी लाइट्स भाई साहब यहाँ पर ठीक हो जाए ताकि भाई ये चौप यहाँ पर सुसु कर पाया करे रात को। ये तेरी क्या बात है चौप। मैं भाई साहब यार तू समझा कर कर लुए बे, तेरे को प्रेशर पड़ता है तो टॉयलेट की तरफ भागता है, मुझे प्रेशर पड़ता है मैं इस भाई साहब यहाँ पर खंबे के पीछे भागता हूँ। खंबे के पीछे भागने की तेरे को कोई जरूरत नहीं है, खंबा वहीं पे खड़ा है। मैं भाई साहब पर तेरा दिमाग नहीं खड़ा ना भाई साहब, तू मेरी बात नहीं समझ रहा। कर ले फोन कर ले बे, इतना पैसा है तेरे पास, खुद ही एक बल्ब लगा दे। अबे मैं अब वहां पर चढ़कर बल्ब लगाऊं क्या? भाई साहब बात क्या हुई है पता नहीं गाइस। और एक तो ये शर्मा जी हैं, शर्मा जी के घर के सामने वाला भाई है यहाँ पर खंबा है और इसमें भाई साहब ये लगा नहीं सकते। छोड़ो भाई, लोगों का भी भाई साहब यहाँ पर क्या कहने भाई, लोग पागल वागल हो चुके हैं भाई। चौप जब तक ये ठीक नहीं हो जाता ना तब तक तू घर पे ही सुसु कर लिया अगर भाई मेरे।
अरे हाँ यार चॉप सही बात है यार, ये तो इतनी बड़ी बात है भी नहीं। अरे फ्रैंकलिन भैया चलो यार कुछ बाहर खाने पीने चलते हैं यार, मेरा बहुत मन कर रहा है।
हाँ भाई दोपहर भी होने वाली होगी भाई साहब, बारह बज चुके हैं भाई, बारह बीस होने वाले हैं। एक बजे गाइस यहाँ पर हम दोपहर का खाना खा लेते हैं। आप कितने बजे खाते हो? हाँ गाइस दोपहर का मतलब डिनर होता है ना, नहीं सॉरी लंच होता है, लंच होता है ना गाइस। हाँ लंच गाइस कितने बजे करते हो बताना जरूर, क्योंकि मैं तो भाई डेढ़ बजे कर लेता हूँ यहाँ पे। मैं भाई साहब जब मैं स्कूल हुआ करता था ना तब भाई साहब मैं ढाई बजे करता था।
अरे बस कर, क्या झूठी बातें कर रहा है, ढाई बजे तो छुट्टी हो जाती है।
भाई साहब सही बात है गाइस, ये ऐसी बकवास कर रहा हूँ तेरी ऐसी तैसी भाई साहब। अबे वहीं रुक जा, अरे अरे मैं कुछ कुछ नहीं करूंगा, वेट वेट आने दो मुझे। ओए हेलो, तू भाई देखा देखा लग रहा है। हाँ मैं लॉस गैंग के साथ काम करता था। काम करता था या काम करता है? ये गन तो है तेरे हाथ में।
अरे ये तो मैं सिर्फ सेफ्टी के लिए लेकर आया हूँ, मेरी बात सुनो, तुम्हारे पे संकट है। संकट है? अबे भाग जाए यहाँ से, तेरी बात पे मैं भरोसा कर लूंगा ये तो हो ही नहीं सकता कभी भी।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया ये यार गैंग के बंदे आपके पास ही क्यों आ जाते हैं?
पक्का गाइस यहाँ पर कुछ ना कुछ तो बात है भाई, कोई है क्या यहाँ पे? अबे जो भी है भाई मेरे सामने आ जाओ, क्योंकि भाई मैं छोड़ने नहीं वाला, लिटरली बता रहा हूँ। बे भाई सब तुम लोग खुद ही भाई सब कलुए के पास आकर अपना डेथ सर्टिफिकेट लेने आते हो क्या? अबे बात तो सही है गाइस, यहाँ पर भाई बता दे भाई क्या करना है जल्दी से। अरे मैं सच में बता रहा हूँ, तुम अगर मेरी बात पे भरोसा नहीं करोगे फ्रैंकलिन तो तुम्हारे लिए ही दिक्कत है। क्या दिक्कत है भाई मेरे लिए? देखो मैं तुम्हें बता दूंगा, पर उसके बदले मुझे कुछ चाहिए। क्या चाहिए तेरे को? मैं तुम्हें जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ वो तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है, तो अगर तुम उसके बदले में मुझे पचास हजार डॉलर दोगे तो मैं तुम्हें वो इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। अबे हट तेरी ऐसी तैसी, पचास हजार डॉलर की इन्फॉर्मेशन, मैं पागल हूँ क्या? अबे जा अपना काम कर। तुम्हारी मर्जी है फ्रैंकलिन, पर यह इन्फॉर्मेशन तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है और तुम्हारे भाइयों के लिए भी। ओए मेरे साथ ना ज्यादा शाना पट्टी करने की कोशिश मत कर, तेरे को पता है भाई एक स्नाइपर की गोली का मार है भाई, तू एक गोली पे भाई यहाँ पर ढेर हो जाएगा। और मुझे पता है तू ऐसे किसी बेकसूर आदमी को नहीं मारता, इतना तो तेरे को जानता हूँ। हाँ अगर जानता है तो भाई यहाँ पर खड़ा क्या कर रहा है, भाग जाए यहाँ से।
अरे फ्रैंकलिन भैया बात तो सुन लो इसकी यार, क्या कहना चाहता है?
अबे मैं कोई नहीं बात सुनूंगा भाई। गाइस ये गैंग वाले बंदे भाई मेरे लिए मेरे लिए हमदर्दी दिखा सकते हैं, हो ही नहीं सकता। और भाई पचास हजार डॉलर एक इन्फॉर्मेशन के मैं क्यों दूंगा बे?
अरे अंकल तुमने सुना नहीं क्या, फ्रैंकलिन भैया जा चुके हैं, उनको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए।
देखो मैंने उसको अलर्ट करना था, पर बच्चे तू समझदार है, जान अगर प्यारी है फ्रैंकलिन को तो ये इन्फॉर्मेशन उसके लिए जरूरी है।
अरे यार ये तो डराया जा रहा है यार।
मैं भाई साहब एक बात बता। हाँ बोल। तुझे पचास हजार क्यों चाहिए? मैं वो मुझे अपने बेटे की पढ़ाई पूरी करवानी है। मैं भाई साहब सच में? छोड़ो तुम कहाँ मानोगे, बाकी तुम्हारी मर्जी है, मेरे पास तो सिर्फ और सिर्फ ऑफर था। बाय, चलता हूँ।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया यार मेरी बात मानो यार, मुझे भी सही लग रहा है, चौप जो कह रहा है बिल्कुल ठीक है। मुझे लगता है फ्रैंकलिन भैया वो किसी कारण ही आया था आपके पास।
अबे यार अगर वो पचास हजार लेकर भाग गया तो? बे भाई साहब कल यार सच में यार मुझे उसकी आंखों के अंदर सच दिखा है बे, वो झूठ नहीं बोल रहा। पक्का भाई साहब कोई बात है तेरे को जाननी चाहिए। बे यार गाइस अब एक बात जानने के लिए भाई मैं पचास हजार रुपए दूं। भाई साहब पचास हजार डॉलर। हाँ चलो पचास हजार डॉलर। गाइस यार भाई ऐसी कैसी बात हो सकती है भाई?
अरे फ्रैंकलिन भैया फिर क्या होता है यार, दे दो। मैं तो कहता हूँ यार मुझे लगता है क्योंकि कुछ ना कुछ तो यार जरूरी वो कहने वाला था, क्योंकि वो ऐसे बिना कोई बात के तो आपके घर पे आएगा नहीं, उसको पता है आप उसको गोली से उड़ा दोगे, पैसे लेकर वो भाग नहीं सकता, तो यार कुछ तो होगा।
अबे यार गाइज ये दोनों भाई मेरा दिमाग खराब कर रहे हैं भाई। गाइज आप क्या कहते हो यार? देखो आपकी बात मैं मान सकता हूँ, वैसे तो गाइज ये दोनों भी कह रहे हैं। अगर गाइज आप सभी लोग भी चाहते हो कि भाई मैं उस बंदे का पीछा कर कर उसको पचास हजार डॉलर दे दूं एंड उससे गाइज इन्फॉर्मेशन ले लूं जो भी वो मुझे देने वाला है, बताओ भाई। अब गाइज आपके ऊपर है, comment में यस लिखो, वीडियो को लाइक करो। मैं वेट कर रहा हूँ गाइज एक मिनट आपकी, जल्दी से करो भाई साहब, कर दो कर दो गाइज यार, ये कलुआ भाई साहब तभी जाएगा।
हाँ गाइस अब देखो यार पचास हजार है भाई, अगर लेकर भाग गया तो मैं क्या करूं।
अरे हाँ गाइस वीडियो को लाइक मारो यार जल्दी से, और यस लिखो comment सेक्शन में यार, फ्रैंकलिन भैया को पता लगे।
जी हाँ गाइस चलो लिखो भाई साहब, देखते हैं गाइस यहाँ पर कितने लाइक्स आते हैं और कितने यहाँ पर यस आते हैं। चलो गाइस जल्दी से लिख दो भाई साहब, यहाँ पर मैं और वेट कर रहा हूँ आपकी थोड़ी बहुत। ओके तो चलो गाइस यहाँ पर मैं बात मान ही लेता हूँ इनकी, एंड गाइस चलते हैं।
अरे वो ज्यादा दूर नहीं गया होगा यार, पचास हजार की तो बात है यार, मुझे लगता है हमारा कोई फायदा ही होने वाला है।
अबे पता नहीं गाइस फायदा क्या होने वाला है भाई साहब, यहाँ पर ही घूम रहे हैं अभी भी। ओए भाई अभी रुक इधर, अरे बड़ी जल्दी आ गए। अबे भाई जल्दी बता भाई साहब क्या इन्फॉर्मेशन है तेरे पास। ओए पहले पैसे। भाई साहब देखो गाइस एटीट्यूड तो ये दिखा रहा है। चलो गाइस इसको दे देता हूँ मैं, डिग्गी में लेकर आया हूँ भाई पचास हजार। भाई साहब अब बेहतर होगा तेरी इन्फॉर्मेशन सही हो, अगर तूने इन्फॉर्मेशन कोई बेकार दी तो ये बैग तो भाई साहब तेरे को ले जाने में दूंगा नहीं, साथ के साथ तेरी ऊपर की टिकट काट दूंगा। अरे देखो तुमने मेरी मदद की है और मैं अपने वादे का पक्का हूँ। तो फ्रैंकलिन। हाँ बोल।
अरे जल्दी बोलो यार, रहा नहीं जा रहा।
क्योंकि भाई साहब अगर कोई इन्फॉर्मेशन ना हुई तो कलुआ भाई साहब मेरे को मार डालेगा।
अरे तेरे साथ साथ मेरे को भी।
फ्रैंकलिन तुम्हारी जान को खतरा है। अबे वो तो चौबीस घंटे रहता है, इसमें नया क्या है? मतलब आज दोपहर को तीन चार बजे के आसपास मेरे हिसाब से तेरे ऊपर बहुत गंदी फायरिंग होने वाली है। तो मैं या तो कहूंगा तू यहाँ से भाग जा, और या फिर जो तेरे मन आता है वो कर, पर तीन चार बजे के करीब तेरे ऊपर मिसाइल्स फायर की जाएंगी। मेरे ऊपर मिसाइल्स फायर की जाएंगी?
अरे फ्रैंकलिन भैया ये क्या होने वाला है आपके साथ?
अबे एक सेकंड एक सेकंड, डर क्यों रहा है भाई? अबे ओए कौन करेगा, कैसे करेगा मिसाइल फायर भाई? ऐसी भाई साहब बकवास कर रहा है। देखो मैंने बहुत बंदे मारे हैं फ्रैंकलिन, मैंने बहुत चोरियां की है, मैंने बहुत डाके डाले हैं, मैंने बहुत लोग लूटे हैं, पर एक काम जो मैंने कभी जिंदगी में नहीं किया ना, वो है झूठ बोलना। अबे ठीक है ठीक है, ये मोटिवेशन बाद में देना भाई, ये मेरा ये बता कौन मिसाइल फायर करेगा, क्यों करेगा? क्योंकि एक दूसरे शहर का गैंगस्टर है जो लॉस सैंटोस में आकर अपने लॉस सैंटोस के गैंगस्टर से हाथ मिलाकर लॉस सैंटोस में कब्जा करना चाहता है, और उसके लिए उसको तुझे मारना है, और वो अपना हाइड्रा लेकर आएगा और तेरे ऊपर मिसाइल फायर करेगा। एक सेकंड, हाइड्रा? हाँ वो तो तुझे पता ही होगा क्या है। हाँ भाई प्लेन है।
अरे फ्रैंकलिन भैया वो तो खतरनाक होता है यार, उसके ऊपर बहुत तगड़ी मिसाइल लगी होती है।
मैं भाई साहब भाई कल हुए बैग पैक कर में उड़ जाते हैं मैं यहाँ से। ओ भाई साहब भाई साहब अब मरने वाले हैं भाई साहब, एक दो घंटे में मौत आ रही है सामने। ओए भाई साहब डर रहा हूँ मैं। ओए नौटंकी मत कर। अबे देख भाई साहब ये इन्फॉर्मेशन सही होनी चाहिए। देखो मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी फ्रैंकलिन, अपना ख्याल रखना, मेरा काम हो चुका है। Okay bye. ओ भाई साहब गाइस ये तो पीछे की तरफ भाग गया। मैं भाई साहब कल मुझे लगता है बे वो झूठ नहीं बोल रहा। अबे मेरे को मारने की प्लानिंग।
अरे फ्रैंकलिन भैया आप बिल्कुल भी डर क्यों नहीं रहे?
एक सेकंड गाइस, यहाँ पर मैं बात समझ नहीं पाया भाई। अगर गाइस यहाँ पर मेरी जान को खतरा है तो भाई मैं क्या कर सकता हूँ? मैं भाई साहब तू माइकल के घर छुप जा। अबे नहीं पागल, अगर गाइस यहाँ पर इसने जो बात कही है ना, अगर वो बात सच हुई तो इसका मतलब गाइस ये है कि भाई अगर सच में मेरे ऊपर मिसाइल्स फायर होंगी तो भाई मैं तो गाइस यहाँ पर अगर माइकल के घर पे होऊंगा तो भाई माइकल की जान को भी खतरा हो जाएगा।
अरे आप दूसरों की जान की फिक्र कर रहे हो, खुद की जान की कौन करेगा?
अबे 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 गाइस यहाँ पर थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा भाई, इस टाइम गाइस दिमाग डल हो चुका है भाई मेरा। अबे क्या कर सकता हूँ मैं भाई साहब कल है भाई तू भाई टाइम देख सबसे पहले। अबे तू बात है तो ऐसी कर रहा है जैसे भाई तीन बज गए होते हैं। नहीं गाइस, ओ भाई गाइस यहाँ पर डेढ़ बजने वाला है भाई, एक बीस हो गए।
अरे फ्रैंकलिन भैया तीन और चार के बीच में यहाँ पे मिसाइल्स फायर होंगी, अरे कुछ कर लो फ्रैंकलिन भैया, या तो भाग जाते हैं, मैं तो कहता हूँ प्लेन की टिकट लो और यहाँ से उड़ जाते हैं।
अबे भाई ये काम कायरों के होते हैं, और भाई साहब कायर बनते बनते भाई साहब ऊपर की टिकट कट जाएगी वो। अबे मतलब भाई मेरी बात सुन यार, अगर हम भाग जाते हैं ना तो भाई खतरा तो फिर भी नहीं टलता। भाई साहब कहने का मतलब क्या है तेरे? अबे मतलब गाइस यहाँ पर सोचो एक सेकंड के लिए, हम लॉस सैंटोस छोड़कर चले गए, बट फिर फायदा क्या होगा भाई, हम कभी तो वापस आएंगे, एंड जब हम वापस आएंगे हम पे तब भाई साहब यहाँ पर खतरा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया आपकी बात में दम नहीं, आपकी बात में पूरा दम आलू है।
अबे इस टाइम भाई साहब यहाँ पर मजाक मत कर।
अरे इस टाइम मेरे को मजाक नहीं यार, कुछ भी दिमाग में आ रहा है इस टाइम आपकी यार वो वाली शक्ल दिमाग में आ रही है जब आपके ऊपर मिसाइल फायर हो रही होंगी।
गाइस गाइस यहाँ पर देखो भाई दिक्कत तो बड़ी होने वाली है, बट गाइस यहाँ पर देखो भाई मेरा मन नहीं है कि गाइस मैं लॉस सैंटोस से भाग जाऊं, क्योंकि वो तो भाई साहब यहाँ पर बिल्कुल ही भाई बचकानी हरकत हो जाएगी भाई, छोड़कर क्यों जाऊं भाई, इतने साल गाइस यहाँ पर लॉस सैंटोस में रहा हूँ भाई, छाती चौड़ी कर कर घूमा हूं, तो भाई अब गाइस भागने का तो कोई फायदा नहीं। मैं भाई साहब कल फिर तू क्या करने की सोच रहा है बे, मरने की सोच रहा है क्या? क्योंकि भाई तू लड़ तो नहीं सकता उस हाइड्रा के साथ। अबे गाइस अब हाइड्रा से तो भाई लड़ नहीं सकता, ये तो मैं बात मानता हूँ, क्योंकि अगर हाइड्रा के मिसाइल्स गाइस हमारे ऊपर फायर हुए तो भाई, क्योंकि हाइड्रा गाइस जो मिसाइल मारता है भाई वो लगातार मारता है ना भाई, उससे बचना बहुत मुश्किल है। बट यार फिर क्या कर सकता हूँ मैं?
अरे फ्रैंकलिन भैया अब आप जो कर सकते हो वो है यार थोड़ी बहुत प्रार्थना कर सकते हो भगवान से कि आपको कुछ ना हो।
गाइस यार सच में भाई दिक्कत तो हो रही है मेरे को। आई थिंक गाइस यहाँ पर मुझे ना कोई प्लान बनाना पड़ेगा। मैं भाई साहब प्लान बनाने गए बाहर में, तू भाई साहब लॉस सैंटोस छोड़कर भाग जा। अबे नहीं यार वो तो होने नहीं वाला, वो तो भाई तू वो तो भाई तू लिस्ट से ही काट देगी, मैं लॉस सैंटोस से भाग जाऊंगा।
अरे फिर या तो फ्रैंकलिन भी आपको मौत से डर नहीं लगता।
अबे मौत से डर किसको नहीं लगता भाई, सबको लगता है। मैं भाई साहब कल तेरे को लगता होता तू अभी भाई साहब यहाँ पर गोल गोल गाड़ी ना घुमा रहा होता लॉस सैंटोस में। इस वक्त मैं गोल गोल गाड़ी नहीं घुमा रहा, मैं कहीं जा रहा हूँ। भाई साहब कहाँ जा रहा है? एक गाइस यहाँ पर मेरे मन में प्लान है, आई थिंक गाइस यहाँ पर वही प्लान काम कर सकता है मेरे हिसाब से।
अरे क्या?
वो गाइज यहाँ पर मैं आप सब लोगों को बताता हूँ मेरा प्लान क्या है। उसके लिए गाइज आप जल्दी से वीडियो को लाइक करो। एंड गाइज मैं एक लोकेशन में जाने वाला हूँ, वहां पर जाकर गाइज मैं आपको प्लान बताता हूँ जो मेरे दिमाग में है इस वक्त, जिसके साथ गाइज हम यहाँ पर शायद बच सकते हैं। तो भाई हाँ जल्दी से वीडियो को लाइक मारो। मैं गाइज जल्दी से चलता हूँ उस लोकेशन पे, वो आपको बताता हूँ क्या है। भाई साहब मेरे को तो बता दे। अबे बताता हूँ, जाने तो दो। तो लेट्स गो गाइज, जल्दी से चलते हैं वहां पर। एंड उसके बाद गाइज मैं आपको प्लान समझाता हूँ मेरे मन में क्या है इस अटैक से बचने के लिए। तो लेट्स गो.
अरे फ्रैंकलिन भैया बस इतनी बात बता दो कि हम एयरपोर्ट पे क्यों जा रहे हैं?
क्योंकि भाई साहब यहाँ पर ये कलुए का भागने का प्लान है। बिल्कुल भी नहीं। तो भाई साहब क्या है ये? अबे बताता हूँ, एक सेकंड रुक तो। मैं भाई साहब इतनी गंदी जंप कलुए। अबे यार भाई गाइज यहाँ पर देखो मैं आपको बताता हूँ मेरा प्लान क्या है। तो गाइज देखो सीन कुछ ऐसा है। सबसे पहले मुझे यहाँ से भाई साइड हो जाओ भाई, इतना टाइम थोड़ी है। अरे भैया थोड़ा स्लो, क्या हुआ? अबे सॉरी सॉरी भाई, थोड़ी जल्दी में हूँ गाइज। चलो भाई साहब यहाँ पर तो गाइज देखो मैं एयरपोर्ट में आ चुका हूँ। तो भाई साहब सबको बता दे तेरा भागने का प्लान है। भागने का प्लान नहीं है गाइज। तो गाइज मैं बताता हूँ क्या सीन है। तो देखो भाई हमारे ऊपर जैसे हाइड्रा आकर भाई हमला करने वाला है।
हाँ वो तो करने वाला है, उसमें क्या बड़ी बात है।
अबे पूरी बात तो सुन ले घन चक्कर। भाई साहब यार तू बोल बोल। देखो गाइस यहाँ पर हाइड्रा हम पे आकर हमला करेगा तो गाइस उससे बचने का एक ही तरीका है हमारे पास। भाई साहब क्या? तो गाइस जो दुश्मन से बचने का बढ़िया तरीका होता है ना वो गाइस यही है कि दुश्मन से बड़े बन जाओ। तो भाई साहब मतलब अब तू आ, क्या बड़ा हो जाएगा? नहीं भाई। गाइस अब मैं क्या करने वाला हूँ गाइस मुझे भाई साहब यहाँ पर कुछ हाइड्रा से भी ऊपर के लेवल का चाहिए।
अरे मतलब क्या प्लेन?
बिल्कुल Shinchan प्लेन। तो आज देखो अगर मुझे कोई खतरनाक सा प्लेन मिल गया ना जो हाइड्रा से भी ऊपर वाले लेवल का होगा तो गाइस शायद यहाँ पर मैं बच पाऊं, क्योंकि भाई अगर हाइड्रा मेरे पे आकर गाइस हमला करेगा तो मैं गाइस उस वक्त अपने डिफेंस में भाई अपना प्लेन लेकर जाऊंगा एंड हाइड्रा पे हमला करूंगा। तो भाई साहब मतलब वन ऑन वन फाइट होने वाली है। हाँ तू ऐसे भी कह सकता है। तो भाई साहब मतलब मरना तो किसी को है आज। बिल्कुल गाइज यहाँ पर या तो मैं या तो वो, अब गाइज यहाँ पर देखा जाएगा, पर उसके लिए गाइज यहाँ पर मुझे हाइड्रा से भी एक तगड़ा प्लेन चाहिए होगा जो कि गाइज मुझे पक्का पता है यहाँ पर एयरपोर्ट पे कहीं पे है।
अरे एयरपोर्ट पे तो यार हाइड्रा नहीं खड़ते।
हाँ मुझे पता है हाइड्रा नहीं खड़े होते, बट गाइज यहाँ पर एयरपोर्ट में ना मुझे गाइज बहुत ही ज़्यादा सालों से एक बात पता है कि एयरपोर्ट पे गाइज एक सीक्रेट वे भाई साहब यहाँ पर प्लेन है जिसको गाइज छुपा कर रखा हुआ है इन्होंने। एंड गाइज अगर किसी तरीके से मुझे वो प्लेन मिल गया ना तो भाई मैं आराम से इनसे फाइट कर पाऊंगा भाई। मैं भाई साहब वो प्लेन क्या हाइड्रा से भी तगड़ा है? बिल्कुल, उसके अंदर वेपन्स बहुत तगड़े लगे हुए हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया फिर तो किसी भी यार हालात में वो प्लेन हमें चाहिए।
वही तो है, बट गाइस यहाँ पर वो प्लेन ढूंढने के लिए भाई थोड़ा सा दिमाग नहीं, साथ साथ भाई साहब हाथ पैर भी चलाने पड़ेंगे। तो देखो गाइस वो प्लेन ढूंढने के लिए ना मुझे गाइस यहाँ पर सबसे पहले पता करना होगा कि ये एयरपोर्ट में वो प्लेन मिलेगा कहाँ पर। अगर एक बार गाइस मुझे लोकेशन पता लग गई उसके बाद गाइस वो वाला प्लेन गाइस मैं उठाकर यहाँ से रवाना हो जाऊंगा। मतलब एक प्लेन की चोरी तो हम आज करने वाले हैं, ये तो बात पक्की है। तो देखता हूँ भाई साहब क्या करना है। वैसे मैं ऊपर क्यों जा रहा हूँ मुझे नहीं पता। वैसे गाइस मैं ऊपर इसीलिए जा रहा था क्योंकि गाइस मुझे ऊपर से देखना है। तो गाइस देखो यहाँ पर अगर देखा जाए तो बहुत सारा यहाँ पर एरिया है भाई एक्सप्लोर करने के लिए एयरपोर्ट पे।
अरे फ्रैंकलिन भैया हम घूमने नहीं आए यार, दो तीन घंटों पे मिसाइल फायर होने वाली है, आप कुछ करो।
हाँ भाई कर रहा हूँ, एक सेकंड वेट तो कर भाई, तू तो गले ही पर जाता है बंदे के। तो गाइस देखो मेरे हिसाब से ना मुझे एक आधी लोकेशन पे गाइस यहाँ पर प्लेन पक्का मिल जाएगा, बस मुझे वो लोकेशन पता करनी है कहाँ पर होगी। वही है गाइस वो लोकेशन मैं पता कैसे करूँगा भाई, इतना ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा भाई उसके लिए, और इतना दिमाग तो भाई मुझे कुछ ना कुछ क्लू चाहिए गाइस, वो खतरनाक वाला प्लेन मुझे कहाँ पर मिलेगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया कोई ना कोई क्लू आपको। अरे वाह यार, मिसाइल से बचने का यार तरीका ढूंढ रहे हो, पहले अपनी लातें तो सही से चलानी सीखो।
अबे यार यहाँ पर बंदे को डर लग रहा है, तू भाई साहब यहाँ पर बंदे को डरा रहा है। और
अरे दो सेकंड पहले तो कोई कह रहा था मुझे डर नहीं लगता यार, अब वो आप डर रहे हो।
बे भाई साहब टेंशन मत ले बे, इसकी पैंट गीली हो जाएगी जब भाई साहब हाइड्रा आएगा इसको मारने। अबे भाई तुम लोग मुझे मोटिवेट तो क्या करना, मैं डराते जा रहे हो। बे भाई साहब फिर डराने का ही काम है जब तेरे से कुछ हो ही नहीं रहा। एक्सक्यूज मी सर। हाँ जी भैया, आप ये एयरपोर्ट पे क्या कर रहे हैं और आपके हाथ में गन क्यों है? अबे सॉरी सॉरी भाई, ये तो मैं वैसे ही निकाल लेता हूँ कभी कभी। भाई साहब इसका खिलौना है। हाँ भाई मतलब मैं कुछ गलत नहीं कर रहा है सर, मैं तो वैसे घूम रहा हूँ। देखिए ऐसे वैसे नॉर्मली एयरपोर्ट पे घूमना अलाउड नहीं है, तो प्लीज़ अगर आपको कोई काम नहीं है तो अपने घर जा सकते हैं। अबे नहीं, काम काम तो मेरे को है। अरे हाँ गाइज यहाँ पर ये हमारी हेल्प कर सकते हैं। मैं भाई साहब फिर पूछ बे कल हुए। अरे सर आपको क्या एयरपोर्ट के बारे में मतलब सब कुछ पता है? जी हाँ बिल्कुल, मैं यहाँ पर दस साल से ज़्यादा काम कर रहा हूँ तो सब पता है मुझे। तो भाई आपको ये भी पता होगा कि एयरपोर्ट पे कोई बहुत ही सीक्रेट प्लेन भी है। सीक्रेट प्लेन? हाँ सीक्रेट प्लेन। तुम्हें क्या लेना वैसे उससे? अरे उससे मैंने तो मतलब कुछ नहीं लेना, बट अगर आप मुझे बता सकते हो क्या भाई वो वैसे है कहाँ पर, मतलब कोई लोकेशन वोकेशन? देखो ये सब चीजें मेरे मतलब ड्यूटी के खिलाफ जाती हैं, तो सॉरी मैं नहीं बता सकता आपको। मतलब गाइस एक बात तो पक्की है, लोकेशन तो है।
अरे अंकल बता दो यार, जिंदगी और मौत का सवाल है यार। आप नहीं चाहते क्या फ्रैंकलिन भैया को फिर से एयरपोर्ट पे देखना? अगर आपने नहीं बताया तो अगली बार तो फ्रैंकलिन भैया एयरपोर्ट पे पक्का नहीं आ पाएंगे।
भाई साहब Shinchan तूने क्या टके की बात कही बे? देखिए आप, ये बढ़िया होगा कि आप यहाँ से जल्दी चले जाओ, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा काम होता है एयरपोर्ट पे और प्लेन्स इधर उधर होते हैं, तो आप कोई मतलब हादसा ना हो जाए, इसीलिए आप घर जाओ प्लीज़। अबे यार गाइज यहाँ पर पक्का लोकेशन तो है।
अरे फ्रैंकलिन भैया मतलब अब हमारा कुछ नहीं बनने वाला।
भाई साहब मुझे तो नहीं लगता जिस हिसाब से कलुआ भाई साहब यहाँ पर कह रहा है। अबे रुको गाइज यहाँ पर ना एक बार उसका पीछा कर कर देखते हैं वो गया कहाँ पर है। मैं भाई साहब उसका पीछा क्यों करेगा बे? अबे क्योंकि भाई यहाँ पर कुछ पता लग सकता है। मैं भाई साहब अब तक तो तेरे को कुछ पता नहीं लगा। अबे यार गाइज यहाँ पर अगर भाई वो नहीं बताएगा तो हमें खुद ही ढूंढना होगा भाई, मरना थोड़ी है।
अरे बिल्कुल यार, हमें गाड़ी में मिसाइल खाकर थोड़ी बनना है।
बिल्कुल यार गाइज, बट अब वो गया कहाँ पर होगा? मैं भाई साहब इतना बड़ा एयरपोर्ट है, वो कहीं पर भी जा सकता है। अबे यार गाइज वैसे यार चलो मुझे लगता है अब खुद ही ढूंढना पड़ेगा मुझे वो वाली लोकेशन। वैसे गाइस मैं ये वाले एरिया में कभी भी नहीं गया एयरपोर्ट पे, क्या पता भाई यहाँ पर हमें कुछ मिल जाए। भाई साहब यहाँ पर तो गाइस मैं कभी भी नहीं आया, मतलब मैं पीछे से मुड़ जाता हूँ। मैं भाई साहब यहाँ पर भी कुछ नहीं है भाई साहब, यहाँ पर तो वही सब है। ओ तेरी की भाई साहब क्या हुआ?
अरे फ्रैंकलिन भैया ये तो वही अंकल है।
हाँ हाँ गाइस ये वही अंकल है भाई, ये यहाँ पर क्या कर रहा है? एक सेकंड गाइस मुझे लगता है भाई साहब यहाँ पर कुछ तो बात हो रही है भाई। वो देखो इसकी गाइस यहाँ पर किसी गार्ड से बात हो रही है क्या? हाँ गाइस ये किसी गार्ड से बात कर रहा है भाई और उसके हाथ में गन भी है। गाइस यहाँ पर बातें सुननी है भाई मेरे को, एक सेकंड आगे जाकर सुनता हूँ।
अरे ये फ्रैंकलिन भैया यार ये वाले काम करने कब बंद करेंगे?
हाँ वो मतलब वो लोकेशन ढूंढ रहा था इसकी, तो अच्छा होगा सारे गार्ड्स को पहले बोल कर रख दो कि सिक्योरिटी थोड़ी टाइट रखें। अरे सिक्योरिटी पूरी टाइट है सर, आप फिक्र मत कीजिए। हाँ थोड़ी टाइट रखना सिक्योरिटी, क्योंकि पता नहीं वो आदमी कहाँ पर कभी भी आ सकता है ना, तो इसीलिए कह रहा हूँ सिक्योरिटी बिल्कुल टाइट रखना। एक सेकंड गाइस यहाँ पर ये सिक्योरिटी टाइट क्यों करवा रहा है?
अरे क्या पता फ्रैंकलिन भैया यहीं कहीं हो वो वाला प्लेन।
एक सेकंड गाइस आसपास देखूं क्या भाई साहब यहाँ पर है क्या? ओ भाई साहब क्या हुआ बे कल हुए? अब एक सेकंड तू वहां पर चुप रहा है। गाइस आई थिंक ओ तेरी ऐसी तैसी ये कहाँ से आ गया? ओ भाई साहब भाई साहब भाई साहब भाई साहब बचो बचो। ओ भाई इसने गाइस यहाँ पर हेडफोन लगा रखे हैं भाई, इसको कुछ नहीं सुनेगा, कानों में वो लगा रखा है। गाइस इसके पास कुछ लेकर जा रहा है। एक सेकंड गाइस मुझे समझ आ गया भाई बात क्या है। अगर गाइस वो सामने देखा जाए तो आई थिंक गाइस वो प्लेन वो सामने है। ओ तेरी ऐसी तैसी भाई इतने बंदे।
अरे फ्रैंकलिन भैया मतलब एक बात तो पक्की है, प्लेन अंदर है।
बिल्कुल गाइस यहाँ पर प्लेन अंदर है, बस गाइस हमें अब प्लेन उठाना है भाई। एक सेकंड आई थिंक गाइस यहाँ पर प्लेन उठाने की बारी आ चुकी है, तो लेट्स गो गाइस यहाँ पर शांति से जाते हैं। गाइस यहाँ पर वो प्लेन उठाने का कुछ करते हैं भाई बंदोबस्त। सबसे पहले गाइस यहाँ पर इस बंदे को पटकता हूँ भाई। अब गाइस यहाँ पर प्लेन मुझे जैसे तैसे कर कर चाहिए तो भाई सब कुछ भी करूंगा मैं प्लेन के लिए। लेट्स गो। ये तो गाइस यहाँ पर गया। अब गाइस यहाँ पर आगे जाते हैं जल्दी से। एक बंदा गाइस उसके पीछे खड़ा है और उसको कुछ दिखा नहीं क्या। तेरी ऐसी तेरी ऐसी तैसी भाई साहब, इतना गंदा एम कब से होगा गाइस मेरा? किसी ने नहीं देखा गाइस, किसी ने। अबे भाई साहब ये लोग अंधे हैं क्या भाई, इनको दिख नहीं रहा शायद। गाइस यहाँ पर ये भाई साहब यहाँ पर अपने ही धुन में मस्त हैं। हे वो आदमी कौन है वहां पर खड़ा, कौन है यहाँ पे? ओए अबे फंस गया भाई साहब। ओ भाई साहब भागो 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 गाइस, यहाँ पर गोलियां चल पड़ी।
अरे फ्रैंकलिन भाई जल्दी कुछ करो, हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है यार। इससे पहले पहले कि यहाँ पर हमारी ऐसी तैसी हो जाए, आप इनकी ऐसी तैसी कर कर जल्दी चलो।
अबे रुक भाई, कुछ कर रहा हूँ भाई मैं। गाइस यार ये भाई साहब यहाँ पर ये सभी लोग भाई साहब यहाँ पर मुझे मारने की कोशिश कर रहे हैं, बट गाइस मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं होने दे सकता। भाई साहब यहाँ पर ये पुलिस वाला यहाँ पर क्या कर रहा था। लेट्स गो गाइस, जल्दी से चलता हूँ। तू यहाँ पर पीछे आओ, तेरी तो रुक भाई साहब। ओहो क्या शॉटगन का शॉट मारा। एंड गाइस यहाँ पर ये अभी जिंदा लगता है। लेट्स गो। अबे भाई लेट्स गो गाइस, इसके अंदर जाकर देखते हैं भाई है क्या।
अरे फ्रैंकलिन भैया खोलो खोलो।
ओ तेरी की भाई कितना बड़ा है ये।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये जहाज है क्या?
अबे पागल प्लेन है भाई ये। गाइस यहाँ पर देख सकते हो भाई। ओ हो हो भाई ये क्या चीज रखी हुई है भाई इन्होंने अंदर। भाई ये तो लगता है कुछ कर देगा।
अरे अब इसको निकालो यार यहाँ से और भागो जल्दी से।
गाइस इसके सामने थोड़ी उनका हाइड्रा टिक पाएगा। लेट्स गो गाइस, यहाँ पर एक एयरपोर्ट में भी बंकर ढूंढ ही लिया हमने। मुझे पता है भाई यहाँ पर सीक्रेट लोकेशन बहुत है लॉस सैंटोस में, बस ढूंढनी चाहिए। गाइस ये सच में बड़ा है भाई, इसको नंबर दो गाइस दस में से, मैं तो सौ दूंगा भाई। ये क्या है ये भाई, कितना तगड़ा लग रहा है भाई ये देखने में। देखो तो भाई ये तो गाइस यहाँ पर उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। लेट्स गो, इसको बाहर लेकर चलते हैं जल्दी से भाई, बहुत ही ज्यादा बढ़िया है ये। मैं भाई सब करो, ये क्या उठा लाया तू? अबे बस भाई साहब चुप, इसी का तो इंतजार था। गाइस ये तो सच में बहुत ही ज्यादा बड़ा है भाई। इसके अंदर गाइस यहाँ पर क्या क्या चलाने को, रुको देखते हैं भाई। सबसे पहले इसको थोड़ा ऊपर लेकर जाएं भाई, बहुत ही ज्यादा भारी है, हद से ज्यादा भारी।
अरे फ्रैंकलिन भैया बस अब एक बार देख लो इसके अंदर है क्या चलाने को।
अबे रुक रुक मैं दिखाता हूँ गाइस। भाई साहब रुको मैं देखता हूँ। ओहो बे भाई साहब ये क्या है? अबे ये तो गाइस अंदर से चीर देगा किसी को भी भाई। देखो तो गाइस यहाँ से आपको आवाज नहीं आ रही होगी, बट ये बहुत तगड़ी चीज है। अबे मैं मिलिट्री बेस के ऊपर क्या कर रहा हूँ? ओ भाई घूमो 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 गाइस। गाइस आप सब लोग देख सकते हो ये तो भाई कुछ तगड़ा ही फेंकता है भाई। ये देखो आई थिंक गाइस यहाँ पर इससे तो भाई वो नहीं जीत पाएंगे। एंड गाइस मेरे हिसाब से टाइम हो चुका है भाई।
अरे मतलब अब हमें जाना चाहिए, वो आ रहे होंगे।
लेट्स गो गाइस, हमारा हथियार भी तैयार है। अरे मैं आ गया हूँ बस अब इनके घर के पास। अब तो ये नहीं बचेगा मेरे हाथों से, सारे कंट्रोल्स मेरे हाथ में है।
अब सीधा इसके घर पर जाकर मिसाइल्स पे मिसाइल्स ठोकूंगा। अब इसको मेरे से कौन बचाएगा ये फ्रैंकलिन को। चलो फ्रैंकलिन को दिखाते हैं उसका असली मकसद लॉस सैंटोस में आने का, जो कि है मौत। चलो लेट्स गो।
अरे फ्रैंकलिन भैया हम तो घर के बहुत पास आ चुके हैं यार, पर हाइड्रा तो कहीं नहीं है।
अबे भाई Shinchan इतने छोटे से हाइड्रा को कैसे ढूंढेंगे इतने बड़े यहाँ पर प्लेन से। गाइस मेरे हिसाब से वो आसपास ही होना चाहिए इस वक्त। अबे एक सेकंड, ये सामने प्लेन किसका है? गाइस वो देखो मेरे सामने भाई इसका हाइड्रा, इसकी ऐसी तैसी अपनी छोड़ता भाई इसको। ये देखो गाइस हमारे सामने आ रहा है, आप देख पा रहे होगे। ओ नो, ये तो फ्रैंकलिन का बच्चा है। ये यहाँ पर क्या कर रहा है, इतने बड़े प्लेन से कैसे आ गया ये? गाइस ये नहीं बचेगा मेरे हाथ से। थ्री टू वन, मैं भाई साहब फोड़ डाल। अबे गाइस चलो। ओ भाई साहब इसको कुछ हो क्यों नहीं रहा भाई? ओ ओ ओ, ओ भाई साहब एक सेकंड में काट दिया। फ्रैंकलिन के बच्चे तुम्हें मैं नहीं छोड़ूंगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया उसका प्लेन यार हवा में आ गया पूरा।
बे भाई साहब अंकल टाटा बाय बाय तो बोल जाओ भाई साहब, क्या जल्दी है इतनी भी भाई साहब प्लेन चलाने की तुमको। अरे मुझे कोई बचाओ। गाइस यार हमसे पंगे लेने हैं भाई इनको हमसे।
अरे फ्रैंकलिन भैया आपने तो ये लड़ाई एक सेकंड में खत्म कर दी।
गाइस फिर ऐसे ही है भाई, यहाँ पर इस प्लेन के लिए एक लाइक तो बनता है गाइस आज की वीडियो के लिए। बाय भाई सब चलो गाइस मजा आ गया। बिल्कुल यार गाइस अगर ये हमारे हाथ में ना होता ना तो भाई यहाँ पर मैं कुछ नहीं कर सकता था।
अरे बात तो सही है यार, आपने हाइड्रा को बीच में से काट दिया बिल्कुल।
गाइस यार चीज तो ये तगड़ी है भाई, मानो या मत मानो। बाकी आपको अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को करना सब्सक्राइब। एंड गाइस हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस यहाँ पर जय हिंद एंड वंदे मातरम।